नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG ACADEMY A2Z में। जी दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करेंगे Practice Set नंबर तीन है जो गणित का। इसके पहले दो अपलोड कर चुका हूं, यदि आपने वो नहीं देखे तो जाकर के देख सकते हैं, playlist में उसकी लिंक मिल जाएगी। इसमें देखेंगे अपन पिछले वर्षों में जो अभी तक प्रश्न पूछे गए हैं, चाहे आपका CTET हो, MPTET हो, UPTET हो, बिहार टेट, जो भी परीक्षा में अभी तक प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न इसमें देखेंगे किस प्रकार से आपको हल करना हो, किस प्रकार से सवाल पूछे जाते हैं और किस प्रकार से आपको ऑप्शन एलिमिनेट करना है। ठीक है, तो देख लेते हैं किस प्रकार से इसको हल करना है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो में अंत तक बने रहिए। क्वेश्चन दिया हुआ है, पांच अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो 16, 24, 36 व चौवन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। ठीक है, तो ऐसी संख्या ज्ञात करने के लिए हमेशा इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या आपको पता होगी, तो कितनी होती है, पाँच अंकों की सबसे छोटी से छोटी संख्या ये होगी, कितनी होगी, दस हज़ार होगी। ठीक है, दस हज़ार हो जाएगी। अब जो ऐसी कोई संख्या जो कि इन सभी अंकों से पूर्णतः विभाजित हो जाए, तो उसके लिए इन सभी अंकों का एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम या तो आप भाग विधि से निकाल सकते हैं, तो भाग विधि से निकालेंगे तो थोड़ा सा लंबा टाइम लगेगा। तो कितना आ गया, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो कुल गुणा करोगे तो इसमें आपका जो आंसर आ जाएगा इतना कितना आ जाएगा गुणा करने से चार सौ बत्तीस आ जाएगा। ठीक है, अब चार सौ बत्तीस का आपको भाग देना है कितने में, इस संख्या में देना है भाग। ठीक है, तो भाग देंगे चार सौ बत्तीस का तो दो बार जाएगा तो कितना हो जाएगा, आठ सौ चौंसठ हो जाएगा, आठ सौ चौंसठ हो जाएगा। तो आठ सौ चौंसठ में से माइनस करोगे, एक हज़ार में से यदि आप माइनस करोगे आठ सौ चौंसठ तो कितना बचेगा, एक सौ छत्तीस बचेगा, उतारी आ जाएगी, शून्य आ जाएगी। इसके बाद में कितनी बार जाएगा, तीन जाएगा, तो कितना हो जाएगा, तीन बार जाएगा तो तीन बार जाएगा तो कितना हो जाएगा, बारह सौ कितना हो जाएगा। यहाँ देखो चार तीन बारह, चार तीन बारह और तीन दूनी छः और तीन तिरका नौ, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, बारह सौ छियानवे, बारह सौ छियानवे इसका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो इसमें बचेगा कितना, इसमें शेषफल जो बचेगा कितना, दस में से छः जाएंगे तो कितना बचेगा, चार बचेगा, और छः में से छः में से नौ तो जाएंगे नहीं, तो सोलह में से दस चली जाएंगे। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक है तो कितने बचेगा, छः बच जाएगा, बाकी सब कट जाएगा। ठीक है, तो चौंसठ शेषफल बच जाएगा। अब चौंसठ जो शेषफल बचा हुआ है उस शेषफल को किस संख्या में जोड़ना है, तो सबसे पहले इसमें से क्या है, दस हज़ार में से यदि चौंसठ घटा दें, दस हज़ार में से चौंसठ घटा दीजिए, तो दस हज़ार में से चौंसठ घटाएंगे तो कितना बचेगा, दस हज़ार में से यदि चौंसठ घटाओगे तो आपका बच जाएगा कितना, नाइन नाइन और थ्री सिक्स, ये संख्या बच जाएगी। अब इस संख्या, ये संख्या तो है चार अंकों की, ये संख्या कितने अंकों की है, चार अंकों की है। ठीक है, चार अंकों की कितनी संख्या है, नाइन नाइन थ्री सिक्स, इसको याद रख लीजिए, नाइन नाइन थ्री सिक्स, ये चार अंकों की संख्या है। लेकिन इसने क्या पूछा है, पाँच अंकों की, तो पाँच अंकों की संख्या के लिए आपने जो एलसीएम निकाला था चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस यदि आप इसमें जोड़ देंगे तो वो संख्या निकल छः दो आठ आ जाएगा। ठीक है, और तीन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, और नौ चार कितना होता है, तेरह की तीन हासिल किया आएंगे एक, और नौ एक कितना हो जाएगा, दस। तो दस कितना हो जाएगा, दस हज़ार तीन सौ अड़सठ जो है वो संख्या होगी, जो कि पाँच अंकों की सबसे छोटी से छोटी संख्या इन सभी संख्याओं से भाज्य होगी। दस तो कितना दोस्त जो आपका ऑप्शन है, पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, अनुपातिक अभिव्यक्ति एक्स का क्यू दिया हुआ है, ठीक है, एक्स का क्यू माइनस एक बटे में एक्स का वर्ग माइनस एक निम्नतम रूप, मतलब सबसे छोटा रूप क्या होगा। तो यदि मैं यहाँ पर क्या करूँ कि एक्स का क्यू माइनस में एक का क्यू कर दूँ, बटे में कर दूँ एक्स का वर्ग माइनस में एक का वर्ग कर दूँ, तो भी इतना ही रहेगा मान, क्योंकि एक के ऊपर वर्ग करो या क्यू करो उसका मान हमेशा एक ही होता है, ठीक है। तो इसके लिए एक सूत्र होता है, इसको जब ऐसे लिखना होता है तो ऐसे लिख सकते हैं कि जब इस प्रकार का समीकरण दिया होता है तो x माइनस वन लिख दीजिए और इसके बाद में x का वर्ग और प्लस में x और प्लस में वन, इस प्रकार से लिखा जाता है इस समीकरण को, ठीक है। और बटे में क्या करना है आपको, x का एक बार x प्लस वन कर दीजिए और x माइनस वन कर दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से लिख सकते हैं। जब भी आप देखा हो कि ए एक आपने सम, सर्व समीकरण पढ़ी होगी ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर बराबर क्या होता है, ठीक है, तो बराबर क्या होता है, ए धन बी होता है और क्या होता है, ए ऋण बी होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हल करेंगे तो इसका जब इसमें इतना आपको निकल के आ गया तो इसमें से जे माइनस वाला और जे माइनस वाला काट देंगे। जैसे यदि यहाँ पर दो होगा ऊपर वाले में, नीचे भी दो होगा तो दो से दो कट जाता है, वैसे यहाँ पर जे माइनस से जे माइनस कट गया, ठीक है। अब बचा क्या, बचा है आपका क्या, एक्स का स्क्वायर और प्लस में बचा है एक्स और प्लस में वन बचा है, बटे में बचा है एक्स प्लस वन बचा है, ठीक है। तो जे जो होगा सबसे छोटा होगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है, जे दिया हुआ है आपका चौथा ऑप्शन, एक्स का स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस में वन बटे में एक्स प्लस वन दिया हो, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हो स्थानीय मान के ऊपर दिया है। इस क्वेश्चन का कमेंट बॉक्स से आप मुझे कमेंट कीजिए कि इसका सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन के साथ में आपको कमेंट करना है कि three point four six two five में दो का स्थानीय मान डैश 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 जो भी हो वो आप कमेंट बॉक्स से कमेंट कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि स्थानीय मान के ऊपर बहुत क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। अब पचास को आधे से विभाजित करो तथा बीस जोड़ो, इनमें से पैंतीस घटाओ, तुम्हें क्या प्राप्त होता है। तो जो पहेली जो होती है जो एनसीईआरटी की बुक में आपको मिल जाती है, ठीक है। तो पचास को आधे से विभाजित करना है, ठीक है। तो यदि मैं पचास लिखूं, ठीक है, पचास से आधे से विभाजित करना मतलब एक बटे दो से एक बटे दो इसमें भाग करना है, ठीक है। तो इससे अच्छा मैं इसको भाग ना करके गुणा कर देता हूँ, दो बटे एक से उल्टा कर दिया मैंने, ठीक है। अब इसके बाद में क्या करना है, बीस जोड़ना है, तो बीस जोड़ दिया, फिर क्या करना, माइनस करना है, कितना, पैंतीस माइनस करना है। तो पाँच पचास यहाँ पर पचास पचास कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो सौ में बीस जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, सौ प्लस बीस और माइनस में पैंतीस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस माइनस कितना हो जाएगा, पैंतीस, जो कि आपका बचेगा कितना, एट्टी फाइव बच जाएगा। कितना बचेगा, एट्टी फाइव, जो कि आपका दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही है, जो यहाँ पर दिया हुआ है एट्टी फाइव, इसका क्या हो जाएगा आंसर सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ठीक है। तो इसमें दिया हुआ है रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन है जी। प्रत्येक संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ विभिन्न अक्षरों A B C D E F G H I का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। लेकिन आवश्यक नहीं कि उसी क्रम में हो, जिसमें सिर्फ प्रत्येक ए धन बी धन सी, ए धन बी धन सी, सी धन डी धन ई, ई धन ई एफ धन जी और जी एच प्लस आई का मान कितना है, तेरह है, ठीक है। सी ई और जी का मान क्या होगा, ठीक है। तो इसको मान निकालने के लिए आप इसका औसत निकाल निकाल सकते हैं। तो इसका औसत निकालने के लिए आपको देखो यहाँ पर क्या है, चार अंक इस साइड है और चार अंक इस साइड है, तो यहाँ पर पाँच जो है पाँच आपको मिल जाएगा। कुल अंक कितने हैं, नौ हैं, तो नौ गुणित पाँच करोगे तो नौ गुणित पाँच करोगे कितना आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा, ठीक है। तो कुल योग कितना होगा, कुल योग जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, इन सभी का योग हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब यहाँ पर बात की जाती तो यहाँ पर सी रिपीट हुआ है, ठीक है, सी दो बार लिखा गया है, यहाँ पर ई दो बार लिखा गया, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जी दो बार लिखा गया, यहाँ पर वहाँ पर, यहाँ पर आई जो है, आई तो ठीक है एक ही बार लिखा, तो सी ई और जी जो रिपीट हुआ तो इसी का मानो ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखना है आपको कुछ इस प्रकार से हल कीजिए कि जैसे कि पूरा का पूरा जो है कितना है, सभी का योग कितना निकाला था, पैंतालीस निकाला, ठीक है, इन सभी का योग पैंतालीस निकाला था, लेकिन एक दो तीन और ये चार, इन सभी का मान तेरह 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 है, तो तेरह चौके कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा, तेरह चौके बावन हो जाएगा ना, कितना हो जाएगा, तेरह चौके कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा, ठीक है। इन सभी का मान कितना है, बावन है, जबकि इन सभी का मान कितना है, कितना है, पैंतालीस है। तो पैंतालीस कितना है, पैंतालीस और प्लस में ये जो तीन अक्षर है सी ई और जी, सी ई और जी जो डबल हुए हैं इनको लिख देंगे तो कितना हो जाएगा, सी ई और जी प्लस में रहेगा, ठीक है। तो इसको इसको इस प्रकार से लिखिए कि आपका फोर्टी फाइव और प्लस में सी ई और जी प्लस में, ठीक है, बराबर में क्या हो जाएगा आपका फिफ्टी टू हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, तेरह चौके बावन, तेरह एक एक तेरह, इसका मान तेरह है, इसका मान तेरह है और इसका ही मान तेरह और इसका ही मान तेरह और इसका ही मान तेरह, ठीक है। तो तेरह तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन सोलह, तेरह चौके बावन, तो सभी का मान कितना है, बावन है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पैंतालीस और प्लस में सी दिया है बराबर में बावन दिया, ठीक है। तो अब इसमें से पैंतालीस घटा देंगे तो यहाँ पैंतालीस घटाएंगे तो जिसका मान निकल गया सी ई और जी का मान निकल के आ जाए, तो बावन में से पैंतालीस जाएगी तो कितना बचेगा, सात बचेगा, जो कि आपका पहला ऑप्शन ही यहाँ पर आपको सही मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन जो देख रहा है वो सही है, किसका, सात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा गया है, छप्पन इकहत्तर और उसके अंकों को पलट देने पर प्राप्त संख्या का अंतर क्या होगा, ठीक है। तो इसको यहीं हल कर सकते हैं सीधा सीधा कि इसको यहाँ पर कर दीजिए, ये जो सात सात छप्पन एक छप्पन इकहत्तर जो है इसको हल करने की एक सात छः पाँच इसको यहाँ कर दीजिए, ठीक है। इसको माइनस कर दो, इसका अंतर ही पूछ रहा, सब इनको अंकों को उलट दिया उन्हें, ग्यारह से पाँच जाएंगे कितना बचेगा, छः बचेगा, छः बचेगा यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद में सात में से सात जाएंगे कितना बचेगा, शून्य बचेगा, कितना बचेगा, शून्य बचेगा, बिल्कुल हाँ शून्य बचेगा। इसके बाद में छः में से सात तो जाएंगे नहीं, तो छः सोलह में से सात जाएंगे तो कितना बचेगा, सोलह में से सात जाएंगे तो नौ बचेगा। यहाँ पर पाँच में से दो जाएंगे कितना बचेगा, तीन, three nine zero six, three nine zero six जो कि दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ जो स्थानीय मान जातीय मान के ऊपर दिया हुआ स्थानीय मानों का योगफल, छः के स्थानीय मान का योगफल, ठीक है। तो छः के स्थानीय मान का मानों का योगफल कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखेंगे तो सिक्स जीरो जीरो जीरो, हाँ सिक्स के बाद में चार जीरो, इसके बाद में सिक्स के बाद में double zero six six six, इसके बाद में सिक्स, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, कितना मान होगा, सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर फिर जीरो आ जाएगा, इसके बाद में फिर सिक्स आ जाएगा, यानी सिक्स जीरो, यहाँ पर जीरो है, ठीक है, यहाँ पर सिक्स है, और इसके बाद में जीरो और इसके बाद में सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, six zero six zero six, six zero six zero six, पहला ऑप्शन क्या है इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है वो दिया है आपका इकाइयों के ऊपर, तो उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार यदि पूछा है तो उन्नीस हज़ार और उन्नीस सैकड़े प्लस उन्नीस इकाइयों बराबर कितना हुआ, तो उन्नीस हज़ार जे है वो उन्नीस सैकड़े का मतलब उन्नीस सौ, तो इसका उन्नीस सौ में से यदि मैं एक हज़ार निकालूँ तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, बीस हज़ार हो जाएंगे, और बीस हज़ार में से यहाँ पर नौ सैकड़े बचेंगे, दस सैकड़े निकाल लिए तो कितना बचेगा, बीस हज़ार नौ सौ हो जाएगा और उन्नीस इकाई हो जाएगा। तो उन्नीस इकाई तो इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, लेकिन इसमें तो है नहीं, तो इसको अलग कर दो, ठीक है। अब इसमें क्या बचा है, बीस हज़ार, बीस हज़ार देख लो इसमें है, दूसरे ऑप्शन में दिया हुआ है, बस सिर्फ इसी में दूसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन को मैं पहले भी रिपीट करवा चुका हूँ, दूसरी बार दे रहा हूँ। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, सौ के परवर्ती का पूर्ववर्ती सौ होता है, ये इसका पहला ऑप्शन क्या है सही है, बाकी सभी के सभी क्या होता है गलत गलत है। पूर्ववर्ती का मतलब होता है एक संख्या पहले की, परावर्ती का मतलब होता है एक संख्या बाद वाली संख्या होती है परावर्ती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्या दिया है, three seven five nine into nine five seven three के गुणनफल में दहाई और दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल क्या होगा, ठीक है। तो इसको यदि आप गुणा करेंगे तो सिंपल से यदि गुणा करें गुणा गुणा करेंगे तो क्या आएगा, इसका गुणा करना है तो नौ ती क्या आ जाएगा सत्ताईस, नौ ती सत्ताईस की सात आ जाएगी, यहाँ पर यहाँ पर कर लेते हैं इसका, ठीक है। तो थ्री और सेवन फाइव और नाइन गुणित में करूँगा कितना, नाइन फाइव सेवन थ्री, इसका गुणा करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं तीन का गुणा करूँ, तीन नाम कितना होता है सत्ताईस की सात आएगी, हासिल की आएंगी दो, अब तीन पाँच पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह और दो सत्रह, ठीक है। बस इतना तक ही करूँगा मैं, ठीक है, सत्रह आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद में फिर मैं करूँगा काय का, सात का गुणा करूँगा, नौ से नौ सात तिरसठ की तीन हासिल की आएंगी कितनी, छः आ जाएंगी। इसके बाद में सात पन्ना पैंतीस, पैंतीस और छः कितना होता है, पैंतीस और छः होता है आपका इकतालीस, ठीक है। तो इकतालीस आ जाएगा यहाँ पर, इकतालीस आ जाएगा। अब इसको यदि निकालेंगे तो सात का सात आ जाएगा और सात तीन दस का शून्य आ जाएगा, ठीक है। उसने क्या पूछा है, दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल, तो जीरो और सात का योगफल कितना होगा, जीरो और प्लस में सात करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो और सात जोड़ करके देखो तो जीरो प्लस में सात करेंगे तो कितना होगा, सात ही रहेगा। जीरो प्लस सात बराबर क्या होगा, सात रहेगा। ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन है पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा। अब ये जो क्वेश्चन है निम्नलिखित में से विभाजन से शेष उससे अधिक होगा जब आप क्या करेंगे, एक सौ छिहत्तर को तीन से विभाजित करेंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन मैं पहले करवा चुका हूँ, इसको आप हल कीजिए और कमेंट बॉक्स में इसका सही जवाब क्या होगा वो दीजिए। यदि नहीं आता है तो मैं आपको बताता हूँ इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब देखो क्या करना है, विभाजित करते हैं तो अधिक होगा, शेषफल क्या होगा, शेषफल तो तीन से यदि भाग करें तो तीन पाँच होता है पंद्रह, यहाँ पर बचेगा शेषफल दो बचेगा। इसके बाद में अब तो कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा यहाँ पर, तो कितना होगा, तीन अट्ठे होता है चौबीस, चौबीस हो जाएगा तो बचेगा शेषफल कितना बचेगा, शेषफल बच जाएगा दो। ठीक है, अब दो से अधिक शेषफल कौन में बचता है, तो दो से यदि इससे भाग करेंगे तो इसमें तो शेषफल एक भी नहीं बचेगा क्योंकि ये संख्या पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद में आपका बचता है जे, तो जे जो है इसको दो से भाग कर देंगे तो दो दो दूनी चार होता है। ठीक है, यदि इसको भाग करेंगे दो से तो कितना हो जाएगा, सौ मतलब कितना हो, पचास होता है, पचास और छत्तीस, पचास और छत्तीस कितना हो जाएगा, इसको तो दो अट्ठे होता है सोलह, दो अट्ठे सोलह होता है, इसके बाद में बचेगा एक, दो सत्ते होता है चौदह। ठीक है, सतासी। अब यहाँ सतासी के यदि भाग करूँगा तो दो एकम दो और दो चौके आठ होता है, बचेगा फिर यहाँ पर सात, दो तीन होता है छः, दो तीन छः होता है, तो इसमें तो एक शेषफल बच रहा है। ठीक है, अब इसके बाद में है आपका जे दूसरा वाला देखते तो पचास तीन पाँच होता है पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा शेषफल, शेष कितना बचेगा यहाँ पर बचेगा आपका पंद्रह दो सत्रह, तो दो हो जाएगा तो पच्चीस हो जाएगा और तीन अट्ठे चौबीस हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें बच रहा कितना, इसमें भी एक शेषफल बच रहा है। अब आपका चौथा ऑप्शन बचा हुआ है तो आप हल करना चाहें तो करके देखें, तीन से अधिक ही आएगा। ठीक है, मतलब दो से अधिक आएगा, दो इसमें आया है, दो से अधिक आएगा। ठीक है, तो ये चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसके बाद में देखते हैं एक और क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन दिया हुआ, क्या दिया हुआ, five six seven five six seven five six seven को फाइव सिक्स सेवन से विभाजित किया जाता है तो भागफल क्या प्राप्त होगा। ठीक है, तो इसको करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि इस प्रकार से इसको फाइव सिक्स सेवन लिख लीजिए यहाँ पर। ठीक है, यदि आप एक बार करेंगे इसको, ठीक है, एक बार यदि एक बार भाग देंगे तो एक बार गया तो एक बार में पूरा का पूरा कट जाएगा, उतारा उतारे में नीचे यहाँ नीचे क्या बचेगा, पाँच आ जाएगा। ठीक है, अब भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पर आप एक शून्य रखेंगे, फिर से भाग तो यहाँ पर छः उतार लेंगे, इसके बाद फिर से भाग नहीं जा रहा तो यहाँ पर एक और शून्य रख लेंगे, फिर यहाँ पर कितना आएगा, सात आएगा, फिर पूरा का पूरा एक बार करेंगे तो कट जाएगा एक बार में। ठीक है, अब इसके बाद में फिर जो कट गया इतना तो फिर बाद में उतारने यहाँ कितने पाँच आ जाएगा। ठीक है, अब फिर से भाग नहीं जा रहा तो फिर जीरो रखेंगे, फिर जीरो रखेंगे, इसके बाद में छः और सात उतार लेंगे तो फिर बाद में एक बार में पूरा कट जाएगा, कितनी one zero zero one zero zero one zero, तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका जो सही जवाब था वो कौन सा था, तीसरा था। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें क्या दिया है, चौबीस चौबीस में दो के स्थानीय मान और स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा। ठीक है, ये संख्या दी हुई है चौबीस चौबीस में दो के स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा, तो चौबीस का जो पहले दो का स्थानीय मान कितना होगा, दो हज़ार हो जाएगा।
दूसरे दो का स्थानीय मान कितना होगा, बीस होगा, ठीक है। इन दोनों का योग करना है तो जोड़ दीजिए, तो जीरो दो जीरो दो यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब दो हज़ार बीस इसका सही जवाब हो जाएगा। इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने के लिए वीडियो में बने रहिए। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ उसका जो नोटिफिकेशन बेल, बेल आइकन है उसको प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही वीडियो डलेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते एक नए वीडियो में, शाम को चार बजे है मैथ की क्लास रहेगी जो कि आपकी त्रिभुज के ऊपर चल रही है, उसका दूसरा वीडियो मिलेगा।